नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि अच्छे होंगे। तो आज लेकर आए हैं बहुत ही काम का useful tips एंड ट्रिक, जिसे देखकर आप लोगों का काम तो आसान होगा, साथ में पैसों की भी बचत होगी। तो चलिए देरी ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का मेरा जो फर्स्ट आइडिया है वो है दोस्तों मेकअप को लेकर। जैसा कि हम लोग लिपस्टिक लगाते हैं कहीं भी पार्टी फंक्शन में जाने के लिए और जाते हैं लगाकर, तो खाना वाना अगर खा लेते हैं तो लिपस्टिक तुरंत ही उतर जाता है, मिटर जाता है यानी कि, तो हाँ अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही ख़ास tips की जब भी हम लोग लिपस्टिक लगाएं, लिपस्टिक लगाने के बाद थोड़ा सा कोई टेलकम पाउडर हो, इस तरीके से लिपस्टिक के ऊपर से मार लीजिए, तो ये देखिए पक्का लिपस्टिक एकदम बन जाता है। कितना भी मिटाइएगा फिर भी नहीं छूटेगा। तो वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया हमारा है इस तरीके का सूज लेकर, सूज को लेकर। जैसे दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरीके का जब सूज होता है, क्या है ना कि जब बच्चे के पैर में अगर हमारा अच्छा से नहीं सूज घुसता है, जब हम लोग जूता पहनाते हैं बच्चे के पैर में, तो ये प्रोसेस देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ रहता है ना, इसे इस तरीके से उंगली को लगा के खींचिएगा तो बहुत ही आराम से पैर में सूज जो है जो घुस जाता है। तो अगर ना जान रहे होंगे हो दोस्तों तो ये तरीका को ज़रूर अपनाइएगा कि क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ रहता है। ये देखिए कितना आराम से घुस गया, तो है ना कमाल का जुगाड़। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे है कि एक हम सोल्यूशन बनाने वाले हैं, वो सोल्यूशन बनाने वाले हैं विनेगर से दोस्तों। तो यहाँ पे हमें विनेगर चाहिए डेढ़ ढक्कन। तो डेढ़ ढक्कन यहाँ पे हम विनेगर ले लिए हैं। उसके बाद हमें चाहिए दो तीन दिन जितना धोते हैं उतना कोलगेट। तो यहाँ पे हम कोलगेट ले लिए हैं। और उसके बाद हमें चाहिए एक चम्मच डिटर्जेंट पाउडर। तो एक चम्मच हम डिटर्जेंट पाउडर भी ले ले रहे हैं। तो ये देखिए तीनों चीज़ मिला के ये मेरा जो है सोल्यूशन हो गया है बनकर तैयार। तो इसे हम यूज करने वाले हैं अपने किचन सेल्फ पे दोस्तों। तो चलिए किचन सेल्फ पे इससे हम करने वाले हैं साफ़ सफाई। जैसे कि देखिए इस तरीके का जो कॉर्नर होता है दीवार वाला, तो इसमें काफ़ी गंदा बैठ जाता है, काला काला सा किचन में। तो इस तरीके से हम कोई ब्रश लेके ये सोल्यूशन बना के बहुत ही आराम से इसे आसानी से साफ़ कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छा, जैसा कि बहुत ही गंदगी जितना भी रहता है वो सारे निकल जाता है। देखिए कितना जब हम रगड़ रहे हैं ब्रश से तो कितना निकल रहा है गंदगी। ऐसे ही हम लोग किचन सेल्फ को डेली पोंछ देते हैं, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें थोड़ा अच्छा से साफ़ सफाई कर लेना चाहिए, है ना दोस्तों। तो देखिए कितना क्लीन हो गया। अगर टाइल्स वाला है आप लोगों का किचन तो उसके लिए तो और भी बहुत ही ये सोल्यूशन बहुत ही काम का है, लेकिन मेरा तो ऐसे ही प्लास्टर का है फिर भी चमक गया। देखिए वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट आइडिया। नेक्स्ट आइडिया हमारा यहाँ पे है बच्चे के स्कूल के जूता को और मौजा को लेकर है, जैसा कि हम लोग दोस्तों हिंदी में ही बोल रहे हैं। यहाँ पे देखिए क्या है ना कि बच्चे हमारे जूता मोजा आते हैं स्कूल से तो उतारते हैं तो बहुत ही बैड स्मेल अजीब आता है। तो अगर बरसात के टाइम में अगर खींचने का टाइम नहीं है मिला तो हम लोग अक्सर बरसात के टाइम में कपड़ा नहीं सूखता है तो धोते नहीं हैं, ये तरीका को अपना लेते हैं। देखिए कोई भी टेलकम पाउडर ले लिए, जब भी बैड स्मेल ज़्यादा आ रहा हो तो पैर में भी टेलकम पाउडर लगा दीजिए और सॉक्स में भी डाल के इस तरीके से मल लेना है और उसके बाद फिर बच्चे को पहना दीजिए, एकदम से बैड स्मेल जो है ना रिमूव हो जाता है। तो I hope के दोस्तों आज का टिप्स एंड ट्रिक जरा सा भी अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा और नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।